के रांची रोड एने चिक्तीस चित्रकोली स्थित समेकित जांच चौकी के समीप अन्यंत्रित बस और बाइक की टककर हो गई जिसमें बाइक पर सवार दो युवकों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई वहीं एक युवक गंभीर अवस्था में आनन फानन में स्थानिय अस्पताल में भरती कराया वहीं इस घटना को देखा आक्रोशित ग्रामीनों ने अर्चना बस जो बिहार शरीफ से कोलकाता जा रही थी उसमें आग लगा दी गुसाए लोगों ने दोनों युवकों के शव को बीच सड़क पर रखकर नवादा रांची पत को जाम कर दिया वहीं हाथसे की वजह बनी बस धूर धूर कर जल गई बस पर सवार सभी यात्री सुरक्षित है वही दुरगटना के बाद चालक सहित अन्य स्टाफ बस को छोड़ कर फरार हो गए हाथसे में बाइक पर सवार चित्रकोली निवासी कृष्णा यादव के पुत्र शंकर यादव और एकमबा गाव निवासी अरजुन यादव के पुत्र मनोज यादव की मौत हो गई वहीं एक युवक्स्थानी अस्पताल में भरती कराया जहां चिकित्सकों ने प्राथम अछूी कि पुत्के पार विट्वक्स्हें करें गोरो कि वहीं करने यादव पार हो गादया में अराहांग हो इस कि प्रतिंता हैं घिवाई्त शिवासी